राम राम, मैं dilraj Singh jhalko sikar में थारो स्वागत है। जी हाँ, आदमी जीवे जीबा खातर जरूरी हुए दिल को धड़कबो और वो दिल ने धड़काबा को काम करे। अपने साथ में है डॉक्टर नागेंद्र सिंह थालोड़, सीकर का बड़ा हार्ट का स्पेशलिस्ट है, cardiologist है। तो आप बहु मुलाकात करस्या और बात करस्या क्या आजकल दिल के अंदर अनेक बीमारियां चल रही है, कोई कभी कणा भी heart attack आ रहा है। नमस्कार, राम राम।
राम राम जी।
तो आजकल वो हार्ट की सब ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है आम आदमी के साथ में, अचानक आयो के heart attack आयो का आदमी खत्म। तो ई साबु किया ई बीमारी ने एक तरीका मैनेज कर सका आपा?
देखो, heart attack में क्या होता है कि जो हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है नसें, उनमें ब्लॉक आने से एकदम से हार्ट को ब्लड सप्लाई रुक जाती है, तो heart attack पड़ता है। तो heart attack का इसका पता करा जाए तो इसके कुछ लक्षण रहते हैं, तो यदि उनको अपन पहले से ही पता कर लें तो इनसे बचा जा सकता है। जैसे कुछ लोगों को क्या रहता है, हल्का हल्का पेन होने लग जाता है, कई दिनों से वो पेन चलता रहता है लेकिन इग्नोर करते रहते हैं लोग, तो वो टेस्ट वगैरह नहीं करवाते हैं। फिर एकदम से जब वो पूरा heart attack पड़ता है जब उसका पता चलता है। तो इससे बचने के लिए जैसे आप रेगुलरली अपनी जांच करवा लें, जैसे भाई इसके लिए आप अपना ब्लड प्रेशर है, ब्लड शुगर है, कोलेस्ट्रॉल का लेवल है और ईसीजी है, इको है, ये टाइम टू टाइम करवाते रहें। जैसे आदमी की 20 साल की उम्र हो जाती है तो उसके बाद एक बार ये टेस्ट ज़रूर करवा लें, तो उससे क्या अपने को एक बेसिक आइडिया पता चल जाता है कि अपने कोई रिस्क फैक्टर तो नहीं है, यानी heart attack होने के चांसेस ज़्यादा तो नहीं है, वो आइडिया लग जाता है। कुछ लोगों में क्या रहता है, उनके फैमिली हिस्ट्री रहती है, जैसे घर में किसी को, माँ बाप को, दादा दादी को कोई heart attack आया हुआ है तो उनके बच्चों में भी ज़्यादा रिस्क रहती है।
तो एक मायना आनुवांशिक तौर पर भी आपा मान सका के?
हाँ, वो जेनेटिक कारण रहता है इसका। यदि अपने फैमिली में किसी को है heart attack की दिक्कत है या हार्ट की समस्या है तो चांस रहता है कि उनके बच्चों को भी ये दिक्कत होएगी। तो उससे बचने के लिए क्या है कि आप अपनी रिस्क को कम कर सकते हैं। कम करने के लिए भाई आप अपने जो भी रिस्क फैक्टर होते हैं, जैसे कोलेस्ट्रॉल है, बीपी है, शुगर, इनको तो आप कंट्रोल कर लें और मोटापा न होने दें, रेगुलर एक्सरसाइज वगैरह करें और टाइम टू टाइम अपना टेस्ट करवाते रहें, तो इस रिस्क को कम कर सकते हैं।
तो ये heart attack तो पहले भी आता, पहले कोई यहाँ फैसिलिटी को नहीं जना पतो कौन चालतो।
हाँ, नहीं नहीं, heart attack तो क्या पहले भी आते थे, लेकिन पहले अपने गांव में क्या बोलते हैं कि भाई भूत का साया आ गया, अचानक कुछ हो गया, ये वहीं का वहीं ख़त्म हो गया, ऐसे कुछ आइडिया नहीं लगता था। लेकिन आजकल क्या जांचें बहुत ज़्यादा हो गई, अब छोटी से छोटी जगह पे भी पीएचसी सीएचसी वगैरह है, वहाँ ईसीजी की सुविधा हो गई। तो जैसे ही पेशेंट को दर्द आया वो वहाँ पे गया, ईसीजी करवाया, तो उसमें पता चल जाता है कि भाई अच्छा heart attack के कारण इसकी मौत हुई है।
जी हाँ, कई बार गांव में मायने हुआ है कुछ पेन हुआ लाग जाए साइड में या पेन हुआ है या फिर जी हाँ भी heart attack का लक्षण हुआ है, लेकिन लोग सोचे गैस को दर्द है, बादी को दर्द है, तो यहाँ यूं रिलेट करे कुछ या फिर वो अलग ही है पूरा?
हाँ हाँ हाँ, नहीं देखो, ज़्यादातर लोगों में यही कन्फ्यूजन रहता है कि ये गैस के कारण दर्द हो रहा है, क्योंकि गैस का दर्द भी शुरू में ऐसा लगता है हल्का हल्का हार्ट के दर्द जैसे ही रहता है वो, जैसे यहाँ पेट के ऊपर के हिस्से में रहता है और पूरा छाती के सेंटर में दर्द रहेगा वो। लेकिन गैस का दर्द है उसको अपन पहचान सकते हैं। उसमें क्या पूरी छाती में जलन सी रहेगी, मुंह में भी जैसे एकदम पानी पानी आना या खट्टा खट्टा लगना, खट्टी डकारियाँ लगना, ऐसा रहेगा, तो वो गैस का दर्द है। लेकिन जो हार्ट का दर्द है वो एकदम सेंटर में आएगा या बाईं साइड में आएगा और एकदम ऐसा लगेगा जैसे कोई छाती को आपको कुचल रहा है, जैसे छाती पे पैर रख दिया किसी ने हाथी का। उसके साथ साथ क्या आपको घबराहट, पसीना, बेचैनी, पसीना आना, चक्कर से आना, ये सब होता है। और जो Heart attack वाला दर्द है वो छाती में आने के साथ साथ आपके है ना कंधे में भी जाएगा, हाथ में भी जाएगा, इधर गले में, जबड़े में भी जाएगा और पेट की तरफ भी जाता है। तो वो दर्द क्या एक ही जगह पे फिक्स नहीं रहता, वो पूरा फैल जाता है।
Heart attack को एक कौन सो रीजन हुआ कि कौन सी एज के मायने वो ज्यादा हुआ है एक तरीका?
देखो, Heart attack क्या एक पहले मानते थे कि ये बूढ़ों की बीमारी है, यानी ओल्ड एज में ज़्यादा होता था ये साठ सत्तर की उम्र में। लेकिन आजकल क्या ये केस पच्चीस साल तीस साल में भी काफ़ी केस होने लगे। तो इसका मेन कारण ये रहता है कि आजकल जो नई पीढ़ी है उनमें क्या एक तो स्ट्रेस बहुत होने लग गया, उनका जॉब को स्ट्रेस है, उनका नौकरी का है, कैरियर का स्ट्रेस है, ये काफ़ी बढ़ गया है। दूसरा उनकी लाइफ स्टाइल ही ऐसी हो गई, खान पान हो गया, तो खान पान में वो सारा फास्ट फूड टाइप हो गया और लोग जैसे ड्रिंक है, अल्कोहल है, ये करने लग जाते हैं क्योंकि थोड़ी सी भी टेंशन होती है तो देखते हैं भी ड्रिंक करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, उससे थोड़ा रिलैक्स महसूस करते हैं। तो इस कारण से आजकल जो यंग लोग हैं उनमें काफ़ी Heart attack के केसेस बढ़ने लगे हैं।
लेकिन आक मायने तो आप यहाँ बोल सका कि ये ड्रिंक करे, स्मोक करे या फिर एक एज के साथ में हो जावे। लेकिन अभी कुछ दिना पहले एक हादसा हुआ, नोएडा की बात है कुछ, तो बठा आठ साल को नौ साल को बच्चों स्कूल में खेलियो कूदियो और बिक बाद में स्कूल बस में बैठे होते में भी Heart attack are वो बठे ऑन द स्पॉट डेथ होगी। तो इको कहीं रीजन उसके?
देखो, जो ये छोटे बच्चों में कुछ ऐसे आती हैं घटनाएं, उनमें रहता है कुछ जेनेटिक कारण रहते हैं, तो जिनको एरिथमिया बोलते हैं, जैसे लॉन्ग क्यूटी सिंड्रोम है, शॉर्ट क्यूटी सिंड्रोम है, इस तरह के कुछ जेनेटिक कारण रहते हैं। सडनली उसमें हार्ट में धड़कन जो रहती है हार्ट की वो एकदम से तेज़ होती है और हार्ट एकदम से काम करना बंद कर देता है। तो ऐसे वाले जो छोटे लोगों में या जिनका पैंतीस साल से कम की उम्र है उनमें भी आपने सुना होगा कई बार लोग अचानक ही कोई एक्सपायर हो गया, कोई प्लेयर है जो खेल रहा है, खेलते ग्राउंड में अचानक गिर गया, एक्सपायर हो गया, तो उस कंडीशन में क्या एक हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी बोलते हैं, यानी हार्ट की मसल की बीमारी रहती है एक। तो उस वाली कंडीशन में क्या उनको हार्ट की जो धड़कनें रहती हैं उसमें एकदम से चेंज आता है, ये धड़कन एकदम फास्ट हो जाती है, उनकी दो सौ के ऊपर चली जाती है, ढाई सौ के ऊपर ही चली जाती है। तो इतना ही तेज़ धड़कन जाती है तो हार्ट प्रॉपर पंपिंग नहीं कर पाता है, जिसके कारण क्या ब्रेन में ब्लड की सप्लाई नहीं होती और पेशेंट बेहोश होता है और वो एक्सपायर हो जाता है।
आपा कई बार देखा कि एक तो साइलेंट अटैक आवे, कुछ सेकंड में इंसान खत्म हो जावे और एक ना टाइम मिल जावे।
हम्म, हम्म,
जी हाँ, अभी एक हादसा है, वे लगभग सोलह हजार ऑपरेशन कर चुके हैं और बाकी एज ही इकतालीस साल एज ही।
हम्म।
और अपन यहाँ देखा कि डॉक्टर है तो हर चीज़ को ध्यान रखे, फिर भी यहाँ को मामलो हो भी को कोई वजह?
देखो, ये क्या होता है, एक तो होता है मेजर अटैक, एक होता है माइनर Heart attack.
तो मेजर अटैक में क्या रहता है कि जो हार्ट जहाँ से नस निकलती है ब्लड सप्लाई वाली, वो जहाँ से नस निकलती है थी वहीं पे ब्लॉक हो गया उसमें, तो हार्ट का क्या पूरा एरिया ही उसमें इन्वॉल्व हो जाता है, फिर पूरे एरिया को ही ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। तो ऐसे वाले केस में क्या पेशेंट के चांस रहते हैं कि वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर हो जाता है। और जैसे मान लो इसमें आप चल रहे हो चल रहे हो, यहाँ लेट जाके यहाँ पे ब्लॉक होता है, जैसे हार्ट से दूर जाके ब्लॉक होता है काफ़ी, तो इसमें क्या हार्ट का छोटा सा एरिया कवर होगा, छोटा सा एरिया पे ही इफेक्ट पड़ेगा।
दूर कर। हम्म। हाँ। हाँ।
तो इससे क्या patient on the spot expire नहीं होगा, उसके पास टाइम रहेगा, वो हॉस्पिटल भी पहुंच जाएगा, उसका इलाज हो जाएगा सारा और वो बच जाता है।
कोविड के बाद के मायने लोगों के मायने बहुत ज़्यादा Heart attack का केस आबा लग गया है। इको कोई वैक्सीन को प्रभाव है या फिर कुछ अलग रीजन है?
हाँ नहीं देखो वैक्सीन का नहीं है कि Heart attack के केस तो पहले भी होते थे, लेकिन ये कोविड के बाद में क्या ज़्यादा हाईलाइट हो गए। और कोविड के बाद में ये हुआ है कि जो ब्लड है थोड़ा उसके क्लोटिंग की टेंडेंसी बढ़ गई, यानी खून को जो गाढ़ा बोलते हैं ना, गाढ़ा होने के वो चांस ज़्यादा हो गए वायरल इन्फेक्शन के कारण।
हाँ।
इस कारण से वो थोड़े Heart attack के केसेज इसमें ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं।
तो इको इम्यूनिटी में भी कोई प्रभाव पड़ेगा जी हाँ, मतलब पहले कोई डैमेज होगा, कुछ कोविड के अंदर कुछ लंग्स डैमेज हुआ है, कोई को हार्ट डैमेज हुआ है, क्योंकि इफेक्ट तो करियो ही है कोविड, तो बी की वजह भी कोई प्रभाव?
हाँ। कोविड एक वायरल इन्फेक्शन है, तो उसमें क्या हार्ट में एक वर्ड रहता है मायोकार्डाइटिस, यानी जो हार्ट को इन्फ्लामेशन हो जाता है हार्ट में, तो उस कंडीशन में हार्ट की जो पंपिंग पावर रहती है वो थोड़ी कम हो जाती है। तो उसके कारण क्या लोगों को जैसे सांस में दिक्कत होना, छाती में भारीपन सा लगना, पैरों में सूजन आना, इस तरह की दिक्कतें हो सकती हैं।
एक आर्टिकल हो बिक मायने प्रोटीन सप्लीमेंट्स के बारे में भी कुछ दीड़ हो कि बाकी वजहों भी लोगों के मायने Heart attack आ रहा है, इको कई वजह है कि प्रोटीन सप्लीमेंट्स में यहाँ का कुछ एलिमेंट्स आवे है, बाकी वजहों भी कोई नुकसानदायक। जी हाँ, बॉडी बिल्डिंग में बहुत सारा यूज लेवे, जी हाँ, सिद्धार्थ शुक्ला की मौत ही बढ़िया फिटनेस ही, फिर भी बिक मायने मतलब यहाँ की इशू हो तो इको कोई रीजन?
हाँ। ये जो आजकल जो ये चल रहे हैं आर्टिकल कि भाई Gym में जो एक्सरसाइज करते हैं, सप्लीमेंट लेते हैं, स्टेरॉइड लेते हैं, उनमें काफ़ी ये केसेस बढ़ रहे हैं। तो ऐसा है कि जो स्टेरॉइड और जो प्रोटीन रहते हैं जो ज़्यादा मात्रा में लेते रहते हैं, उनके कारण अपनी बॉडी में क्या कुछ इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस हो जाते हैं। जो इलेक्ट्रोलाइट इम्बेलेंस होने से फिर हार्ट की जो गति रहती है उसमें भी चेंज आ जाते हैं, कुछ एरिथमिया वगैरह हो जाते हैं। तो एक तो वो रीज़न है। दूसरा ये कि जो भी स्टेरॉइड वगैरह लेते हैं, इससे बॉडी में जैसे कोलेस्ट्रॉल है, शुगर है, बीपी है, ये भी सब लोगों का बढ़ जाता है, तो वो भी फिर हार्ट की नसों को डैमेज करते हैं। तो इस कारण से इनको Heart attack ज़्यादा आ रहे हैं।
तो लोगों को खान पान की को रहना चाहिए फिर ये Heart attack को बचवा के लिए?
देखो अपना जो देसी खाना रहता है घर का वो सबसे बढ़िया रहता है। जैसे आप फल है, फ्रूट है, वेजिटेबल है, ये सब्जियां खाओ, घर का जैसे दूध, दही, छाछ है, रोटी, सब्जी, ये सब खाओ, ये सब बढ़िया है हार्ट के लिए। लेकिन जो बाहर का खाना खाते हैं, फास्ट फूड खाते रहते हैं, कचौरी, समोसे, तले हुए खा, खाना रहता है, ये वाला क्या, ये सब कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड बढ़ाता है, जो हार्ट में अंदर जाके नसों में जमा होता रहता है और उसके कारण नस ब्लॉक होके फिर Heart attack आ जाता है।
जी हाँ, एक Cardiac arrest को मामलो रहे, सडनली कोई के बेहोश हो जावे तो भी स्थिति में आपा काई करा की साबु बिन बचा सका है या फिर कुछ कोशिश कर सका आपा?
हाँ देखो ये Cardiac arrest रहता है, ये बहुत ही एक डेंजर कंडीशन है। इसमें जैसे ही पेशेंट आप देखोगे आपके पास में ही कोई है, जैसे मॉल में हो आप, लिफ्ट में हो या कहीं भी एयरपोर्ट पे अचानक से पेशेंट कोलैप्स होता है, ज़मीन पे गिर जाता है और आप जब देखते हो तो उसकी न सांस चलती है न उसकी धड़कन चलती है। तो ऐसे वाले केस में क्या करना, आप उसको चेस्ट कंप्रेशन दे सकते हैं, जिसको CPR बोलते हैं। यानी चेस्ट कंप्रेशन देने के लिए उसको आप जैसे फर्श पे लिटा दिया और उसके पास में बैठ के फिर हाथों से उसके चेस्ट को दबाना है सेंटर से, तो उससे क्या हार्ट की पंपिंग होएगी, पंपिंग होएगी तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा।
तो ऑलमोस्ट वो कतो टाइमिंग रहे की स्पीड भी बन मतलब आपा पंपिंग कर सका।
हाँ, वो पंपिंग करने के लिए आपको एक मिनट में कम से कम सौ बार पंपिंग करनी है, तो उससे क्या ब्रेन को ब्लड सप्लाई मिलती रहेगी, तो पेशेंट क्या जो बेहोशी में नहीं जाएगा, वो उसके रिवाइव होने के चांस बढ़ जाते हैं। एक मिनट निकलता है तो आप उसके दस परसेंट चांस कम हो जाते हैं जिंदा होने के। तो ऐसे करके जैसे पाँच मिनट भी वेस्ट हो गए तो मतलब पचास परसेंट चांस कम हो गए उसके जिंदा होने के। तो इसलिए ऐसे वाले पेशेंट जब भी अपन देखें अपने पास में तो उनको तुरंत चेस्ट कंप्रेशन देना चाहिए।
तो कहीं की यहाँ दिक्कत हुए रात में सोत्या सोता रहे और सोत्या सोत्या के यहाँ कोई प्रॉब्लम हो जावे तो भी स्थिति में भी कुछ हुए के अपन पतो भी कौन चले कई बार तो।
हाँ, दे वो, वो ऐसे वाली कंडीशन में ये कर सकते हैं कि उनका जैसे पहले से इको वगैरह, ईसीजी वगैरह ये बेस लाइन टेस्ट करके रखने रहते हैं, क्योंकि कई बार क्या जो नींद में जैसे एक्सपायर हो गया सडनली, उसमें एक तो कारण यही रहता है हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी, यानी हार्ट की मसल की बीमारी रहती है, और कुछ रहते हैं एरिथमिया वाले सिंड्रोम रहते हैं, जैसे एक ब्रुगाडा सिंड्रोम रहता है, तो उसमें क्या आदमी सो रहा है नींद में ही वो इसको एकदम से अरिथमिया आएंगे, हार्ट की वो गति में चेंज आएगा और एक्सपायर हो जाते हैं। तो ऐसे वाले केस में जैसे आप अपना एक बार ईसीजी है, इको है, ये करवा के रखें। और जो जिम ज्वाइन करते हैं उन लोगों को भी जिम ज्वाइन में करने से पहले एक बार अपना ईसीजी, इको वगैरह करवा लेना चाहिए, क्योंकि कई बार जैसे हेवी एक्सरसाइज करते हैं जिम में और उनको मान लो हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी की दिक्कत है, तो उस कंडीशन में फिर उनको एकदम से अरेस्ट आ जाएगा, अरेस्ट आके वो वहीं पे एक्सपायर हो जाते हैं।
मोटापो कितना नुकसानदेह है?
क्या है कि मोटापे से सारी चीज़ें बढ़ जाती हैं, जैसे शुगर है, कोलेस्ट्रॉल है, बीपी है, ये सब बढ़ती हैं। तो ये बढ़ने से फिर वो नसों में रुकावट आएगी, रुकावट आके ब्लड पर ऊपर सप्लाई होएगी नहीं, तो सारे Heart attack है, ब्रेन स्ट्रोक है, ये सब हो सकते हैं।
Heart attack आवे बिक बाद में छल्ला डाला आपा तो आ कहीं प्रोसेस है और लोगों के अंदर के लिए कई गलतफहमियां भी है, बहम भी हुए लोगन का सही है को नहीं, तो एक बारे में कुछ।
देखो क्या है, Heart attack का जो आजकल जो बढ़िया treatment है, सबसे बढ़िया है कि जो नस बंद हुई है उसको जितना जल्दी खोला जाए और हार्ट को ब्लड सप्लाई चालू करे वही बढ़िया है। तो उसके लिए आजकल ये जो Stent है जिसको छल्ला बोलते हैं वो सबसे बढ़िया इलाज है। तो इसमें होता है क्या है, जो हार्ट की नस है उसमें जहाँ पे ब्लॉकेज है वहाँ पे जाके वो छल्ला उसको Stent को वहाँ लेके जाते हैं और वहाँ पे फिर उसको फुला देते हैं। जैसे ही छल्ले को फुलाते हैं ना, वो नस फूल जाती है, नस खुल जाती है और हार्ट को ब्लड सप्लाई चालू हो जाती है। क्योंकि जैसे कोई पेड़ है उसको मान लो पानी बंद कर दिया आपने तो पेड़ सूखने लग जाएगा। अब जितना जल्दी आप उसका पानी वापस चालू कर दोगे तो वो हरा हो जाएगा, और एक बार जैसे सूख गया वो, उसके बाद में आप उसको पानी दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो तो वो वापस हरा नहीं होगा। ऐसे ही हार्ट का रहता है। तो हार्ट का जैसे आपको Heart attack पड़ा और शुरू में जैसे एक घंटे, दो घंटे, छः घंटे तक भी यदि आप उस नस को खोल देते हैं तो उसमें बढ़िया उसको फ़ायदा मिलता है।
तो एक Golden hour वो क्या होता है?
Golden hour ये रहता है कि जैसे ही आपके लक्षण आने लगे, चेस्ट पेन होने लगा ये, तो उससे लेके एक घंटा निकलता है, उस एक घंटे को Golden hour बोलते हैं कि उस घंटे में यदि आपने फटाफट आप हॉस्पिटल चले गए, वहाँ पे अपनी वो पता लग गया कि भी हार्ट का अटैक है और तुरंत एंजियोग्राफी करी, जो नस बंद है उसको खोल दिया, तो उस एक घंटे के अंदर यदि सारा काम हो जाता है तो उस पेशेंट को सबसे बढ़िया फ़ायदा मिलता है। तो उसको आगे चल के जैसे उसके हार्ट फेल होना, उसको जैसे धड़कनों में कोई दिक्कत होना या उसको सांस की दिक्कत होना, ये वाली बहुत कम हो जाती हैं।
एक यहाँ कहवे कि स्टंट है वो छल्लो है कि कुछ साल के लिए ही काम करे, वो भी कुछ सच्चाई है एक मायने या फिर कुछ अलग बात है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखो स्टंट क्या है, वो एक मेटल है, तो एक बार जैसे वो आपके हार्ट के अंदर डाल दिया तो उसकी कोई लाइफ नहीं रहती, मतलब जब तक आदमी जिंदा रहेगा वो स्टंट भी चलता रहेगा। उसमें दिक्कत ये रहती है कि जैसे कुछ लोग एक बार अपने वो मेडिसिन बंद कर देते हैं, दवाई लेना बंद कर देते हैं, बीड़ी सिगरेट वापस चालू कर देते हैं, ध्यान नहीं रखते, तो उसमें यह है कि वो छल्ले में दोबारा रुकावट आ सकती है, वो दोबारा बंद हो सकता है। बाकी ऐसा नहीं है कि छल्ला तीन साल चार साल बाद में बंद हो जाएगा आदमी, फिर दोबारा छल्ला चेंज करवाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। छल्ला एक बार लगा दिया तो वो पूरी ज़िंदगी भर चलता रहेगा।
एक स्पेशल हुआ कि सिर्फ हार्ट ने हेल्दी रखबा खातर आपा काई काई उपाय कर सका। हाँ
देखो, हार्ट को हेल्दी रखने के लिए एक तो जो भी रिस्क फैक्टर रहते हैं, जो जिससे हार्ट कमज़ोर हो सकता है, उनको पहचानना है और उनको कंट्रोल में रखना है। जैसे आपको शुगर है, बीपी है, कोलेस्ट्रॉल है, मोटापा है, इन सबको आपको कंट्रोल में रखना है और डेली एक्सरसाइज करनी है। दो तीन किलोमीटर आप डेली चलें घूमें और खाने में आप साथ सिंपल खाना रखें अपना, ऑयली फूड है, फास्ट फूड है और जो बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें रहती हैं उनसे बचें, तो इससे आपका हार्ट भी हेल्दी रहेगा, नसों में जो ब्लॉकेज हैं वो भी नहीं होंगे।
तो आपने साथ में हाँ doctor Nagendra Singh Thalor MBBS MD cardiologist, तो आप बाहू बात करी और तरीका जाना कि एक हार्ट का पेशेंट है वे की साबू सर्वाइव कर सके और की स्थिति में आपा बन कई बार अपने सामने ही आने की स्थिति आ जाए तो भी स्थिति में आपा बा के साथ में किया बिहेव कर और बन बचा सका। राम राम साहब, camerman narendra ji के साथ में मैं दिल।